नमस्कार, मैं हूं सौरभ श्रीवास्तव और आज आपको एक ऐसी कहानी बताने जा रहे हैं जो हालिया में nirbhayacase से जुड़ी हुई है। निर्भया के दोषियों को लंबी कानूनी प्रक्रिया के बाद आखिरकार 20 मार्च की सुबह साढ़े पाँच बजे फांसी के फंदे पर लटकाया गया। निर्भया के दोषियों को फांसी पे के फंदे पर लटकाने वाले पवन जल्लाद हैं। पवन जल्लाद मूल रूप से मेरठ के रहने वाले हैं और पवन ने फ-, दोषियों को फांसी पर लटकाने के बाद मीडिया से बातचीत की। मीडिया से बातचीत करते हुए उन्होंने कहा कि उनका ये जो काम है ये एक नोबेल प्रोफेशन है जो समाज से बुरे लोगों को दूर करता है। निर्भया के जो दो, दोषियों के जो वकील थे एपी सिंह, वो लगातार कई बार, अ, कानूनी दांव पेच खेल के दोषियों को फांसी के फंदे तक पहुंचने से बचाने की लाख कोशिश की है, लेकिन निर्भया के परिवार को आखिरकार न्याय मिला और पूरे देश ने निर्भया के दोषियों को फांसी जब हुई तो उसके बाद पूरे देश में जश्न मनाया गया। अब हम बात करते हैं निर्भया के दोषियों को फांसी के फंदे पर लटकाने वाले पवन जल्लाद के बारे में। पवन जल्लाद मूल रूप से मेरठ के रहने वाले हैं और पवन जल्लाद का ये जो काम है वो खानदानी काम है। हम आपको बताते चले कि पवन जल्लाद के जो दादा थे कल्लू जल्लाद, उन्होंने इंदिरा गांधी के दो हत्यारों को फांसी पर के फंदे पर लटकाया था। इसके बाद इनके पिता ने भी, अ, पिता, इनके पिता का नाम था मम्मू जल्लाद, उन्होंने 2013 में जो संसद पे हमला हुआ था उसके अफजल गुरु को फांसी के फंदे पर लटकाया था। इसी तरीके से उनके खानदानी काम को, अ, पवन भी आगे बढ़ा रहे हैं और लगातार जल्लाद का जो काम है वो कर रहे हैं। इससे पहले पवन जल्लाद ने, और ये क-, प-, पहली बार एक रिकॉर्ड बनाया है पवन जल्लाद ने, जो एक साथ चार लोगों को फांसी के फंदे पर लटकाया है। पवन जल्लाद इसके पहले निठारी हत्याकांड के जो दोषी थे उसको भी फांसी के फंदे पर लटकाया था। और पवन को, पवन और पूरा पवन के पूरे परिवार को इस बात पे गर्व है कि वो एक ऐसा काम करता है जो समाज के जो बुरे लोग हैं उनको दूर करने का काम करता है। अगर हम बताते चले कि पवन का ये जो काम है उसके बेटा भी आगे करना चाहता है। पवन ने बताया कि उनका बड़ा बेटा जो है वो चौधरी चरण सिंह विश्वविद्यालय में, अ, कॉमर्स डिपार्टमेंट में काम करता है और उनका जो छोटा बेटा है वो इलेक्ट्रिक फिटिंग का काम करता है, लेकिन वो भी वासु, उसका छोटे बेटे का नाम वासु है और वासु भी इस जल्लाद के काम में आने वाला है। तो पवन का ये साफ तौर पे कहना है कि और उनके परिवार को गर्व है कि वो समाज के लिए काम करता है, समाज से बुरे लोगों को दूर करता है। यही वजह है कि उनकी आगे आने वाली पीढ़ी यानी जो छोटा बेटा है वो भी इस जल्लाद के काम से जुड़ने वाला है।